दोस्तों फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ oneplus Nord 2 mobile है आपके पास या फिर कोई और मॉडल है तो उसमें आप smart call की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। तो smart call की सेटिंग करने के लिए आपको यहाँ पे चले जाना है डायलर पे और यहाँ पे आपको 3 डॉट का ऑप्शन देखने को मिलेगा और सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि फ्लिप टू साइलेंस, और यहाँ पे अगर कॉलिंग अकाउंट में जाते हैं तो और भी सेटिंग्स के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो बारी बारी से आप पूरी वीडियो देखेंगे तो आपको मतलब सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो कॉलिंग अकाउंट पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कॉल flash लाइट आप इनेबल कर सकते हैं इनकमिंग कॉल के लिए, ठीक है। और यहाँ पे कॉल ऑटो आंसर का ऑप्शन आप ऑन कर सकते हैं, जैसे कि आपने ब्लूटूथ डिवाइस वगैरह कनेक्ट कर रखा है, ईयरपीस वगैरह, तो ये ऑटो आंसर हो जाता है ऑन करते ही। तो आप देख सकते हैं कि ये डिले कितनी देर में होना चाहिए ऑटो आंसर, 5 सेकंड के अंदर या 10 सेकंड के अंदर। तो यहाँ पे 5 सेकंड है, आप चाहे तो 10 सेकंड कर सकते हैं। 10 सेकंड के अंदर ये ऑटो आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे कॉल सेटिंग आ जाती है, जैसे कि वाइब्रेट ऑन कॉल आंसर्ड या फिर एंडेड, मतलब जब भी कॉल उठाएंगे तब ये वाइब्रेट करेगा, जब आप कॉल काटेंगे तब भी वाइब्रेट करेगा। और यहाँ पे use power button to hang up, तो यहाँ पे कॉल काटने के लिए आप इसका यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे बैक कर देंगे और यहाँ पे आपको फ्लिप टू साइलेंस का ऑप्शन आ जाता है। फ्लिप टू साइलेंस ऑन कर देते हैं तो यहाँ पे जब भी आपका इनकमिंग कॉल आता है तो आप अपना फ़ोन जो है ऐसे करके पलट के रख देंगे, तो यहाँ पे जो इनकमिंग कॉल है वो आपकी साइलेंस हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद बैक कर देंगे और यहाँ पे आपको कुछ और सेटिंग कर लेनी है एक आधी, तो अभी आप बैक कर लेंगे और यहाँ पे आप चले जाएंगे सेटिंग पे, और सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा कन्वीनियंस टूल्स का, और यहाँ पे आपको गेस्चर एंड मोशन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इसको आप अलाउ कर देंगे। और यहाँ पे आप स्क्रीन ऑफ गेस्चर ऑन करेंगे और यहाँ पे आप जो ये वाला ऑप्शन है ऐड गेस्चर, आप इस पर क्लिक करेंगे और कॉलिंग के लिए आप यहाँ इनमें से कोई सा भी एक चूज़ कर सकते हैं, जैसे स्लाइड अप या स्लाइड डाउन या फिर स्लाइड लिफ्ट या फिर ये वाला स्लाइड राइट, या फिर एम ड्रॉ करेंगे तो यहाँ पे आपका कॉल होना चाहिए, तो यहाँ पे किस पर्सन को डायरेक्ट कॉल होनी चाहिए तो वो नंबर आप सिलेक्ट कर लेंगे इस टाइप से, तो वो नंबर आपका ऐड हो जाएगा। आपको डब्लू ड्रॉ करना है आपके फ़ोन पे, तो यहाँ पे जब आपकी खाली स्क्रीन रहेगी बस आपको यहाँ पे क्या करना है, ऐसे डब्लू ड्रॉ कर देना है, स्क्रीन लॉक आपका ओपन हो जाएगा और आपका फेस लॉक से ये खुल जाएगा या फिर फिंगरप्रिंट लॉक से, तो आपका डायरेक्ट कॉल लग जाएगा, ठीक है। आपको कहीं नंबर जाके ढूंढ के कॉल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे smart call की सेटिंग कर लीजिएगा। I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।